हालो गुड मॉर्णिंग फ्रेंड कैसे हो आप सब उमीदे फ्रेंड बढ़िया होंगी मॉर्णिंग मैं व्लॉग बुना रही हूं मैं फाइब उग्लोग पर उठी हूं पूरा मतलब मैं आपको रूटीन पूरा सेयर करूंगी मैंने सुबास लेकर साम तक में क्या क्या करते है बस फ्रेंड पहले उठोंगी जबन मेरी डूटी जाएंगी उनके लिए नास्ता पानी और टिफन त्यार करूंगी तिफन त्यार करने के बाद फिर मैं जट पे जाओंगी और जुडियों के लिए दाना डालूंगी पानी डालूंगी और सारा कुछ उस्धी ज़िव बाजरा हो गया यह मैं रखती हम और हमेंसा उनके लिए डालती हुआ प्राद कि उनको तुच्छडिया है और कहीं जाते भी नहीं गल्मियों में दूर तक पानी होता उहां चले जाते है पर सार्दीयों में तो बचारे भूखे रहते हैं और फिर मैं के ल बेट हो जाती हूं उस दिन पहर तो बहुत ही सोर मचाता है और फिर अपना खापी की अपने लेहर पे चली जाते हूंगी और उसके बाद मैं आऊंगी नीचे अगुर्वाली चाय बनाऊंगी फिर थोड़ा सा एक्सराइज करती हूं एक्सराइज करने के बाद मेरा बेटा नइन ओ क्लॉक पे स्कूल जाएगा फिर एट ओ क्लॉक हो जाते हैं उसके बाद फिर उसके लिए डिफ अन्तियार करूंगी जब वो जब वो चला जाता है तोड़े सा ताव हो जाती है और आज वैसे रिख थरस्टे है तो फिर उसके बाद जैसे हो जाएगा मैं अपना प बनाओंगे इनके लिए मैं और बोग के लिए मैं सेमिय बनाओंगे बबाँचे के लिए और पूझा उचा करूंगी जो तो जला के सारा काम करके फिर थोड़ी देर दूप में बैटने के बाद फिर हो जाता है दोपहर का पाइन और फिर उसके बाद स्टीचिंग का काम मैं करती हैं और स्टीचिंग सिर्फ मैं अभी पहले में लोगों का भी कर लेती थी मतलब आसपास के लोग कोई स्टीचिंग कराना चाहता है सोटूट कुछ भी तो मैं कर लेती थी बट थोड़ी सी बैक प्रॉब्लम मेरे को हो गई थी ज़ती हो मैं तो वो उसकी वज़े से अ पढ़ मोट और, और फिर उसके बाद जो टाइम मिला दो पहर का चलो हो गया और उसके बास साम के टाइम, आसपास के बच्चे करती हूं को अब परहने के बाद जो टाइम मिलेगा 600 ग्लोक्स आनी हो जाता है उसके बाद फिर वही लग जाते हैं जाने के बाद भगवानी तो बहुत बावर है मैं दोने के साहरे चलती जाती है इनसान पर तुम अतना विश्वास नहीं करती है क्योंक आप कौन बंदा कब दोका देते पता नहीं पर भगवान कभी देते दोका हमेशा तुमारी चाहे कितनी प्रॉब्लम हो उनसे कहोगे और वहारा काम हो जाएगा आद में तो जाहे थोड़ा लेटी हो बठ होएगा वहा झाले